और कम बारिश होने से 36 गड़ के किसान परिशान है। आलात ये हैं कि वो बुआई करने से घबरा रहे हैं। अब खेतों के लिए वो आस्मान की ओर टक्टकी लगा कर बारिश का इंतजार कर रहे हैं। इसी खास ख़बर के साथ एक रिपोर्ट के साथ आपको छोड़े जाते हूं। एक्सपोर्ट के मुताबिक बारिश में और देरी फसल पर असर डाल सकती है। और इसका असर केंद्रियपुल को बेचवे जाने वाले चावल पर भी पड़ सकता है। सूबे के 11 जिलों में ही सामाने बारिश दर्ज हुई। इसमें से सरगूजा बेमित्रा की हालत सबसे जादा खराब है। यहां सबसे कम बारिश हुई। 23 जिलों में सामाने से कम बारिश रिकॉड की गए। सामाने से कम बारिश वाले जिलों को देखे। बालोद में 29 फीसदी, बस्तर में 27 फीसदी, दंतिवाडा में 23 फीसदी, दुर्ग में 59 फीसदी, धमतरी में 35 फीसदी, गरियाबंद में 37 फीसदी, जश्पूर में 48 फीसदी, कांकेर में 46 फीसदी, खेरागड छुई-खधान में 50 फीसदी, पूंडा गाउं में 40 फीसदी, कोरिया में 32 पीसरी, महासमुंद में 36 प्रतिशत, मनेंद्रगड में 47 प्रतिशत, मोहला मानपुर चौकी में 32 प्रतिशत, राइपूर में 35 प्रतिशत, राजनान गाव में 50 प्रतिशत, सक्ते में 31 प्रतिशत, वही सारंगड भिलाईगड 42 प्रतिशत, और सूरजपुर में 44 प्रतिशत कम बारिश तर्ष किगे हैंत। वही सबसे कम बारिश वाले जिलों की बात करें तो यह बेमितरां में 58 पीसदी तर्ष की हैं। अभी सुकागरस्त की बात करें तो अभी दो जिलें में छात्यज गड़ के सबसे ज्यादा। जो डेफिजन्सी में चल रहा हिए जिसमें बेमितरा 58 परसेंट और सुर्जपूर। सुरजपूर भी जो है 58% की डेफिजन्सी में चल रही है पन्तो आने माले दिनों में यह डिफिसेंसी यह जो है वो धिरे धिरे उसमें कमी आ जाएगी और मांसुन के खत्म होते तक के इस डिफिसेंसी यह नॉर्मल के स्टेज में आने की संभावना है वही सामान्य बारिश वाले जिलो को देखें तो बलोदा बाजार, बल्ट्रामपुर, वीजापुर, बिलासपुर, कॉरेला पैंडरा मरवाही, जानजगीर, पूर्बा, मुंगेली, नारायमपुर, राइगर और सुक्मा में बारिश सामान्य रही बारिश की आस लगाये बैठे किसानों का कहना है कि जल्द बारिश नहीं हुई तो धान की बुआई फिर से करनी पड़ेगी बारिश का इंतजार है हो नहीं रहा है पंडरा दिन हो गया है आने वाले दिनों में अच्छी बारिश के संकेत मिले हैं उमीद है कि इससे भरपाई हो जाएगी और परिशान किसानों की फिक्र भी खत्म हो जाएगी व्यूरो रिपोर्ट के साथ टिकेश वर्मा बंसल लिउस रायपूर